निमस्कार दश्को एस्टोडे की स्पेशल रिपोर्ट में आपका स्वागत है मैं हो देपिका कैमरमेन अश्विनी कुमार के साथ आज हम आए हैं सूरज स्ट्रीट में इस शहर के बीचो बीच गांधी चोंक के कुछ ही दूरी पर इन्होंने एक और दुकान खोली है तो हम वहीं पर आए हैं तो हम आपको दिखाएंगे कि इन्होंने ग्रहकों के लिए क्या-क्या अरेंजमेंट्स किये हुए हैं आप देख सकते हैं यहां पर बिलकुल गरम गरम पिक भी हैं और भी आईस्क्रीम बगरा जैसे गरमिया होंगी तो गरमियों में बच्चे जो हैं बहुत पसंद करते हैं आईस्क्रीम बगरा लेना तो वो भी हैं और आप यहां पर देख सकते हैं यह जो स्टॉल लगाया हुआ है यहां पर हर एक परकार की मिठाई है देख पर देशी बर्फी और भी काफी छहना मुर्गी और भी बहुत अच्छी जो इन्हों ने यहां पर सजाके रखियों हैं आप देख सकते हैं और मेरे तो मुझ में पानी आ रहा है आइफ आइफ कि आपको भी इनको देखके मुझ में पानी जरूर आ रहा होगा तो दृशकों यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर बच्चों के लिए चॉकलेट्स रखी हैं, केक हैं, पेस्टी हैं, पेस्टी और केक और चॉकलेट्स, जो बच्चे जो हैं, बहुत ही पसंद करते हैं, बड़े के लिए उनके बड़े के लिए special बनाया हुआ है, इन्होंने ये दिखि हैं ये, बहुत ही सुन्दर लग रही हैं देखने में, ये देखिए आप यहां पर, ये जो हैं, इन्होंने बहुत ही अच्छे से, जैसे आप किसी का बड़े हो, तो आप उसको बड़े पर दे सकते हैं, ये बहुत ही सुन्दर लग रही हैं देखने में, और यहां पर बहुत पसंद करेंगे इसको लेने के लिए और यहां पर बेकरी की आइटमस भी हैं यहां पर बड़े के लिए और भी कैप्स बगारा रखी हुए इनों ने और यहां पर देखिये आप यहां पर गजरेला है गाजर का हलबा और साथ में गुलाब जामुन हैं गर्मा गर्म साथ में रस मलाई भी है नीचे आप देख सकते हैं इसको और स्पंजी रसकुला भी है बहुत ही तेस्टी होता है ये तो यहां पे बार नमर 6 के परधान भी हमारे साथ मौझूद हैं हम उनसे बात करते हैं कि उनको यहां पे बहुत मसूर और इस माल रोड में इस दुकान की बहुत जरूर थी फिए जो हमें पीछे दो-चार दिनों में आपने हमें इस मार्केट में दुकान खोलके पूरे माल रोड के जो दुकानदार है उससे खुश हैं और इनकी जो भी आइटम हैं सुद्ध और साफ़ शुई लाइक है और बहुत बड़ी रेस्टुडेंट इनों ने खुला है आप मैं सभी से लोगों से विनती करता है जरूरा ये और यहां पर मिठाईयों का अनंद लीजिए तो अब भी यहां पर खुल गया तो आई होप लोगों को भी अच्छी सुविदा मिलेगी नमस्कार सर आपने क्या सोच के यहां पर शॉप खुल लिया यह बड़े लंबे अर्शे से चली आ रहे थी महां के हमारे को सब बजार मने बोरे थी कि आप महार रोड पर दुकान है क फिर हमने सब लोगों से जैसे जो डिमांड कर रहे थी उनको बोला भई दुकान पर वाइड कराई है फिर चलो मालकी दया से यह दुकान मिली हमारे को शॉप मिली काफी बड़ी शॉप है नीचे बैठने की जगा है बाहर है जगाने की यह हमारे च्छी नमर के परदान जी उतना जल्दी खुले तो हमने कोशिच की अब बाकी लोगों को यह सुपदा बजार में हो गई यह मारोड में यह चीज नहीं थी तो होगी अब बाकी आप लोग देखते हैं आपका एच्टूडे चैनल वाले बाकी साब ने उज पेपर बालों में काफी प्रसंच्चा की तो इन ही मिस्चबदों के साथ आपका थेंक्यू यू समझ लीजी कि नए साल की नए शुरुआत है ये तो सर आपनी नए साल की नए शुरुआत पे क्या खास बनाया है यहां पे यहां पे काफी हमने फास्ट पूड की बहुत सारी इटमीं कीई है जो चीजें पहले हम लोग वहां पे जो चार बशॉड फेपर नहीं है वहां पर नहीं फास पोड में की pandemic इननी है वह Le Behind gost ए उज ड्क्ती में सब लोग की थाली स्टार्ट कर रहें खाने की हराई दो सब्सटैंगी यह फैशन थावली भी स्टार्ट करें यहाँ पर तो जो भी यहाँ पर खाना चाहिए एनी टाम यहां पर आ सकते हैं टाइमिंग क्या बताई मुजाने टाइम सब्स कर all 500 गने gelir जो तो एस अब जब मरत यहां पर आ सकते हैं और खा सकते हैं बहुत ही अच्छी पहल इनोंने की है और अब हम ग्रहकों से ही जान लेते हैं कि वो यहां पे क्या खाना पसंद करते हैं और कितने टाइम से वो यहां पे आ रहे हैं वो तो दर्श को यहां पे आप देख सकते हैं सिटिंग प्लान कितना सुंदर है देखने में ही इतना मज़ा आ रहा है तो I hope आप यहाँ पर आके खूब enjoy करेंगे यहाँ पर कुछ लोग उपस्तित भी हैं हम उनसे जान लेते हैं कि उनको यहाँ पर कैसा लग रहा है और कैसा महसूस कर रहे हैं वो यहाँ पर लगशकर मैम यहाँ पर आके आप कैसा महसूस कर रहे हैं अच्छा महसूस कर रहे है और यहां पर आप कौन सी डिस है जो ज़्यादा खाना पसंद करते है अब इक ऐसा रहा है पोड़े किये हैं तो इनको काफी पसंद आ रहा है यह खारे हैं व्हों बहुत पसंद आ रहा है जो का खा में बताएंगे आ Campaign experience कैसा रहा हैं अचल लग रहा है जो भी मैं आओरagers ऐसा रहां Via आना पसंद करेंगे बहुत अच्छी बात बोली इनोंने कि यहां भी इनको बहुत पसंद आया यह और यह बार-बार यहां पर आना पसंद करेंगे कि यहां पर बहुत ही अच्छा जो जो भी इनोंने ओर्डर किया हुआ था वो बहुत ही अच्छा लगा है इनको नुश्कार सर सिर आप यहां पर कब से आ रहे हैं हम तो आज पहली बार आ रहे हैं तो आप क्या खाना पसंद करेंगी यहां पर अभी तो हम गुलाब जाम इन ओर किये हैं देखते कैसे लगेगा मतलब यह अभी टेस्ट करने बाले हैं तो उसके बाद ही पता चलेगा कि इनको कैसा लग रहे हैं जल्दी लेके आईए क्या कितना टाइम लगेगा आपको लाने में तो दर्श को यहां पर माल रोट पे जो सूरज च्विक की एक नई शॉप खुली है उसमें आपने देखा कि किस तरह से लोग जो है यहां पर खाना फरस्ट रिम आये हैं और उनको बहुत पसंद आया है यहां पर खाना आई होप की आप यहां पर जरूर आएंगे और यहां पर टेस्ट करेंगे की किस तरह से यहां पर जो भी खानी की चीजी है वो कैसी मिल ईर्श कार में आहां पर बीच बजार में क्या बोलना चाहेंगे यह दुकान हमें बहुत अच्छा लगा क्योंकि 20 बजार में कोई ऐसी दुकान नहीं थी और इनकी जो मिठाईये हैं बहुत ही अच्छी है इसलिए सबी लोगों के लिए बहुत अच्छा है जो लोग बजार में आते हैं उनके लिए भी और सब के लिए बहुत अच्छा है ब आप 5 साल से जुड़े हैं तो मुझे ये बताई कि कौन सी डिश है जो आप बहुत खाना पसंद करते हैं यहां के मैं तो अभी भी ढोगला ले रही हूं और यह मैं बहुत खाती हूं ओके मैम को ढोगला बहुत पसंद है वही ओर्डर कर दो कि अगर और तो कर दिया है मैम ने पैक कर दो जल्ली से तो हम यहां पर जो काउंटर पर मैम है उनसे भी जान लेते हैं कि उन्होंने ने साल की शुरूआत के साथ तक चाने में क्या शुरू किया हूँ में नमश्कार मौया जी नए साल के शुरुमाट की तो उसके साथ चादी काने में केकändern की हुद्ग से जनियम interviewed में देख सकते हैं क्योंकि customer demand थी first of all और हम जितना customer के नजदीक पहुंच सके हम उतनी कोशिश करेंगे अच्छी से अच्छी सर्विस दिने के कोशिश करेंगे यह हमारा जो नए साल का थीम में कि अच्छी से अच्छी पहले से तो थे लेकिन जिसे कि हम बजार से थोड़े कटे वे थे लेकिन हम बजार के बीच में आगे हैं अवेलेबल है जो कस्टमर है वो यहां पर आके बहुत ही अच्छा फील करेंगे आई होप इस तरीके से अपनी आप कर अच्छा कर सकते हैं आपके बॉड़ी करी पना सकते हैं आपके देख रहे हैं